पुद्धमारी देयरेश्ट्वेंट, प्रिपिए वीडियो में हम लोगों ने टेंश और वन्स के वेसित पे टेंश और वन्स और नमबर को नोगों ने सिखा था तो तेंस में देखते थे के स्टार को मैंने एक बंडल बनाता था तेंस का देर उसके आगे नेस्ट हम दो वान फिट और 11 12 13 ऐसे करके हम दो नहीं देखा था पॉके नहीं सेखे आगे टॉपिक के में बात करों तो मानैंस टॉपिक एस मिलिए और मिलियू सब्सक्राइब नामर के बीच में कमपेड करें ना नामर के बिच में कमपेर करता है यहां कि इसका मिलिए मतलब पहली हो कि मैं इख खरां हूं कि और मेरे आगे मालू कोई आगे ख़ड़ा ओके तो क्या हो डिए से आगे नींदे अगे मतलब भीफोर है चेंट अपर अप्टर अप्र मतलब मतलब होता है तो पर ना मैं यह चांटर भी किसी ने आ या मेरे किबाल आया हूँ आपटर नेस्ट बिटमीन मतलब होता है दो के बीच में जैसे मालों मैं खरा हूं लाइन में मेरे आगे कोई एक और लादो किसी को अपना अगे मेरे कोई ने खरा है ते मैं बीच में और मेरे पीछे किसी एक और परसन खा रहा है इस दो के बीच में करा हूं इस मैं क्या हूं मैं बीच में हूं इसको उन्हों सबस्ते हैं नंबर नाइन से यह इस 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 नंबर नाइन इस इस को मैं आपके इस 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 इह आप यह पूंज होता है तो देखो नंबर नाइन कुछ हाई लिए नंबर नाइन को आप ऐसे समझें तो आप इमेटरी बॉक्स में आपके पास देखना एक एक स्केल दिया होता है तो स्केल आपको देखते हैं जिस पर डिजिट याने की नंबर उस तर लिखा होता है यहां पर मैंने कुछ नंबर लिख दिया है जीरो वान टू थी फोर फाइफ सिक्स सेवें इतना ही तर लिखा है इससे आगे भी लिखा जा सकता है वो डिपाइट करते हैं आपकी कोस्टिन पर इसको नंबर लाइन बोलेंगे अब देखो नंबर लाइन से हुझते हैं कि इसको कैसे इसको यूटिलाइज करते हैं इसको समझने की कोशिस का हुआ देखो यहां पर मैंने 0 1 2 3 4 5 6 7 8 मैंने क्या कहता भी किया तर मांदो कि मैं लाइन में खाड़ा हूं मेरे पीछे को यह और मेरे आगे तो उसी तरह से यहां पर देखो मैंने तीन नंबर को मैंने सरकल में किला है तो 4 5 6 तो कौर से देखो जहां से आप देखो गे तो 4 5 6 तो 4 5 6 तो 4 इस अप जस्ट भीफोर 5 यानिकी 5 के जस्ट भीफोर है देखो नंबर इस कौंटी का हुआ जीए ओ वन टू थी फोर फाइप यह फाइप के पहले क्या है फोर है सो मैंने यहां का जस्ट भीफोर यानिकी 4 से पहले है नेट्स 5 6 तो 6 को पहले देखो पहले 5 से पहले 6 को समतो 6 के फाइप के बात है आप पर से देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 ऐसे है तो 4 5 दिन 5 के बाद क्या आपको 6 है तो जस्ट आप्टर मतलब क्या 5 के बाद 6 आ रहा है ओके एक इस दो के बीच में 4 & 5 6 इस 4 और 6 देख लिकिया में अपका बिल्वीर आपका बिल्वीर है तो अब पढ़ेंगे कैसे हॉं इसको लिखेंगे कैसे हॉं पढ़ेंगे कैसे है और मैं इसकी बात करूं how to write and how to read तो इसको एक मतलब sentence के form में कैसे read करते हैं उसको देखो नमबर फोर देखो नमबर फोर comes just before धाले नमबर comes आया just before number five मतलब क्या इस five से पहले कोन आया है four आया है next नमबर five comes in between comes in between मतलब दो के बीच में comes in between number four and number four and six okay number four and six देखो number five इसको number को जेखो इस number को जेखो आप number five okay इसको number five क्या है comes आया है between इस four आई six से बीच में कोन है five ने इसको कैसे पहले है नमबर five comes in between number four and six okay now next number six मतलब ये number six की में बात करूँ number six comes just after number five या इसको ऐसे भी समझ लो कि यहां पर कोई person है एक सब्सक्राइट मानो कि यह आपका school का counter है यह आपका school का counter है ऐसेफ या पुप पर आद करते हैं कुछ आप का 추़ेज करते हैं फाइक विद्वीन फोर एंड शीक्स को सरा कैसे लुट करें इससे मैं यहां से कुछ कूषिंस लिखा है यह आपका कुष्ट्टन है एक सब्सक्राइब कैसे मैंनों बढाएंगे तो 6 से पहले क्या होगा, 5, obviously you know that, 6 से पहले, याने कि 6 से पहले क्या होगा, 5, आवी देखो, 6, 6 से पहले क्या होगा, 5, then, 5, 6, then after, याने कि 5 के बाद क्या होगा, 7, okay, very good, so now next, 3, next question, 3, 3 से पहले, before, 3 से बिफोर, मतलब just before, 3 से पहले मतलब क्या होगा, 2, then, 3 के बाद, after 3, after 3, that means 4, okay, तो इस तरह से हमनों number system से आपनों यूज कर सकते हैं, इसको हमनों utilize करते हैं, इसी तरह से solve किया जाता है question को, तो देखो, अगर मैं आपके book की बात करूँ, तो आपके book में let's try 4, okay, this is your book, let's try 4, let's try 4, let's try 4, page number 11, let's try 4, page number 11, इसी के basis के आपका बहुत सारे question है, next अगर मैं बात करूँ, तो page number 12 की में बात करूँ, तो page number 12 पर भी देखो, बहुत सारे ऐसे, मतलब before, between, after, इस तरह से जो अभी जो मैं पढ़ाया, इसके basis पे बहुत सारे question है, तो आप लोग इसको क्या करना है, आप लोग को solve करनी है, और try करना है, आप लोग करना है, नेक्स्ट विडियों सारी बात को discuss करेंगे, तेंक्यू,